तो चरणजीत चन्नी को पंजाब का मुख्यमंत्री बनाने के बाद कांग्रेस पार्टी का कहना है कि ये एक ऐतिहासिक कदम है। देश में पहली बार हुआ है कि जब किसी राज्य की सत्ता की कमान किसी दलित के हाथों में सौंपी गई हो। वहीं दूसरी ओर चरणजीत चन्नी के मुख्यमंत्री बनने के बाद बसपा प्रमुख मायावती ने कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि ये एक चुनावी हथकंडा है। इस मामले पर हमारी संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने कांग्रेस नेता Meira Kumar से खास बातचीत की। क्या कुछ कहा उन्होंने, सुनिए।
इस वक्त बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस पार्टी की वरिष्ठ नेता Meira Kumar जी। अगर पंजाब की बात करें तो कांग्रेस पार्टी ने एक तरीके से कहा जा सकता है कि कमान एक दलित मुख्यमंत्री के हाथ में सौंपा है। क्या आपको लगता है कि ये एक ऐतिहासिक कदम है?
ऐतिहासिक कदम है, क्रांतिकारी कदम है। एक खुशी की लहर चारों देश में, चारों ओर देश में फैल गई है, उस प्रांत में ही नहीं, चारों तरफ फैल गई है। और सिर्फ दलितों के बीच में नहीं, सभी के बीच में, क्योंकि ये कह कर के मैं दलितों को, जो दलित नहीं है उनसे अलग नहीं करना चाहती हूँ, सभी खुश हैं। और इसके लिए मैं सोनिया जी को, राहुल जी को बधाई देना चाहती हूँ और चन्नी साहब जो सीएम बने हैं उनको बधाई देना चाहती हूँ। उनको अपनी शुभकामनाएं अर्पित करती हूँ कि वे इस प्रांत को सफलतापूर्वक चलाएं और जो नीतियां हैं कांग्रेस की उसे लागू करें।
जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी ने एक दलित को कमान सौंपी है पंजाब की, इसको लेकर मायावती को आपत्ति है। उनका ये कहना है कि कांग्रेस पार्टी का ये चुनावी हथकंडा है।
मायावती जी घबरा गई हैं, बहुत उन्हें डर लग रहा है, आतंकित हैं वो कि ये तो जहाँ वो समझती है कि सिर्फ उनका वर्चस्व प्रभुत्व होना चाहिए, वहाँ कांग्रेस का हो रहा है और उनका तो कुछ बचा नहीं अब, तो ये घबराहट है।
तो क्या आपको लगता है कि ये मायावती वोट बैंक को लेकर ज्यादा डर गई हैं, जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी ने कमान एक दलित के हाथ में सौंप दिया है?
वैसे वहाँ तो उनका वोट भी नहीं है उस प्रांत में, पर वैसे भी वो डरी ही रहती हैं।
वक्त देने के लिए शुक्रिया। तो आप सुन रहे थे Meira Kumar जी को, जिनका साफ तौर पर कहना है कि कांग्रेस पार्टी का ये क्रांतिकारी कदम है और आने वाले समय में कांग्रेस को इसका फायदा भी मिलेगा। कैमरा पर्सन शेरा सिंह के साथ ममता चतुर्वेदी, Jantantra TV, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app, available on Google Play and App Store. Download it now.